हाय फ्रेंड्स, आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता होगा, 24 दिसंबर 2021 को जो CTET का एग्जाम हुआ था उसमें जितने भी मैथ के सारे क्वेश्चन आए थे उसको आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग क्लास के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आपका जो CTET का एग्जाम होने वाला है उसके दृष्टि से यह क्लास अति महत्वपूर्ण होने वाला है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आप लोग का आज का पहला प्रश्न क्या है। आप लोग का आज का पहला प्रश्न है, 60 लीटर और 750 मिलीलीटर दूध 27 बोतलों में भरा जाता है, प्रत्येक का आकार समान है, तो ऐसे ही 17 बोतलों में दूध की मात्रा ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या दिया, 60 लीटर और 750 मिलीलीटर। तो अच्छा, इसको हम लोग लिख सकते हैं साठ पॉइंट सेवन फाइव जीरो लीटर। और अगर हम लोग एक बोतल, एक, एक बोतल की क्षमता निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये जो आप लोग का 60 लीटर 750 एम एल, इसमें अगर हम लोग 27 से भाग दे देंगे तो हम लोगों को एक बोतल का क्षमता पता हो जाएगा। तो एक बोतल का क्षमता क्या आ जाएगा आप लोग का, आप लोग का आ जाएगा 2.25 लीटर। तो हम लोगों से पूछा क्या है, हम लोगों से पूछा है कि 17 बोतलों में दूध की मात्रा ज्ञात कीजिए, मतलब कि 17 बोतल की क्षमता क्या है। तो हम लोग करेंगे क्या, अगर एक बोतल का कैपेसिटी 2.25 लीटर है तो 17 में अगर हम लोग 2.25 का अगर मल्टीप्लाई कर दें तो हम लोग को पता हो जाएगा कि 17 बोतल में कितने लीटर की आवश्यकता होगी। तो अगर इसका हम लोग जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा, हम लोग का आ जाएगा 38.25 लीटर, मतलब 38 लीटर और 250 एम एल जिस ऑप्शन में होगा वो ऑप्शन आप लोग का सही होगा। तो देखिए आप लोग का जो दूसरा ऑप्शन है यही सही हो जाएगा, 38 लीटर और 250 मिलीलीटर 17 बोतलों में दूध भरा जाएगा। फ्रेंड्स, आप लोग का अगला प्रश्न है, बिस्कुट के एक छोटे पैकेट का आकार 12 सेंटीमीटर गुणे 5 सेंटीमीटर गुणे 3 सेंटीमीटर है। तो एक थोक व्यापारी इन छोटे पैकेटों को एक बॉक्स में पैक करना चाहता है जिसकी आंतरिक माप 0.5 मीटर गुणे 0.25 मीटर गुणे और 18 सेंटीमीटर। तो डिब्बे में कितने बिस्कुट पैकेट पैक किए जा सकते हैं, यह हम लोगों से प्रश्न पूछा है। तो आप लोग को पता होगा एक मीटर, एक मीटर बराबर क्या होता है, 100 सेंटीमीटर होता है। तो अगर एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है, या जो दिया आप लोग का 0.5 मीटर, इसको अगर हम लोग सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, 0.5 में अगर हम लोग 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आप लोग का 50 सेंटीमीटर। और फिर यहाँ पे क्या आप लोग का 2.5, तो ये जो आप लोग का 0.25 इंटू हंड्रेड करेंगे तो कितना हो जाएगा आप लोग का 25 सेंटीमीटर। और अगला क्या दिया, 18 सेंटीमीटर दिया हुआ है। अब हम लोग करेंगे क्या, देखिए इसमें क्या दिया, बड़े पैकेट। तो अच्छा आप लोग का बड़ा पैकेट जो है, बड़ा पैकेट का आयतन अब बट्टे हम लोग क्या कर देंगे, छोटे पैकेट का आयतन, मतलब छोटे पैकेट का आयतन। तो बड़े पैकेट का आयतन क्या है, देखिए पचास सेंटीमीटर इंटू पच्चीस सेंटीमीटर इंटू अट्ठारह सेंटीमीटर। और छोटे पैकेट का आयतन क्या है आप लोग का, बारह सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, बारह इंटू फाइव इंटू थ्री। अब देखिए तीन से इसको काटेंगे तो सिक्स बार में, और छः से इसको काटेंगे तो दो बार में, और पाँच दूनी दस, और दस को इससे काटेंगे हम लोग तो पाँच बार में। तो आप लोग का आ जाएगा फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, और इसका जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस, मतलब कि एक सौ पच्चीस पैकेट पैक किए जा सकते हैं। तो आप लोग का जो है दूसरा ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि वर्ग की भुजा को दोगुना कर दिया जाए तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड, जैसा कि आप लोग को पता होगा, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर, मतलब भुजा का स्क्वायर। मान लीजिए यह आपका क्या है, एक वर्ग है। बोला क्या, देखिए यह भी भुजा होता है, यह भी भुजा और यह भी भुजा, यह भी भुजा। बोला कि भुजा को दो गुना कर दिया जाए, मतलब जो यह वाला भुजा है इसको अगर हम लोग क्या कर दें दो गुना, मतलब यह जो ए है यह क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, यह भी टू ए हो जाएगा, यह भी टू ए हो जाएगा और यह भी टू हो जाएगा। तो पूछा है कि क्षेत्रफल क्या होगा। अच्छा देखिए, अगर हम लोग इसका भुजा मान लेते ए है, अगर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो ए स्क्वायर होता है, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। और इस यहाँ पे क्या होगा, क्षेत्रफल ए स्क्वायर होता है, ए की जगह हम लोग टू ए रख देंगे तो क्या आ जाएगा, टू ए का स्क्वायर हो जाएगा। और स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा आप लोग का, दो दूनी चार ए स्क्वायर। तो देखिए यह क्या है, यह ए स्क्वायर है और यह क्या है, फोर ए स्क्वायर है। तो देखिए क्षेत्रफल भी तो आप लोग का चार गुना हो गया, कितना हो गया, चार गुना हो गया, मतलब क्षेत्रफल कितना हो जाएगा आप लोग का, चार गुना हो जाएगा। तो आप लोग का जो तीसरा ऑप्शन है यह सही है। आप लोग से अगले प्रश्न में बोला है विषम भिन्नों के समूह का चयन कीजिए। विषम भिन्न होता क्या है, पहले तो आप लोग को यह पता होना है। देखिए विषम भिन्न वह भिन्न होता है जिसके अंश उसके हर से बड़ा हो या उसके बराबर हो, वह विषम भिन्न होता है। तो देखिए इसका अंश जो है, यह ऊपर वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग अंश, और यह नीचे वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग हर। तो विषम भिन्न वह होता है जिसका अंश बड़ा हो हर छोटा हो। तो देखिए यहाँ पे हर बड़ा है और अंश छोटा है, यह वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यह देखिए हर बड़ा है और अंश छोटा है, तो यह भी ऑप्शन आप लोग का गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अंश जो है सात है, मतलब अंश बड़ा है हर पाँच से, मतलब हर छोटा है, तो यह वाला ऑप्शन आप लोग का हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे अंश यह भी बड़ा है, यह भी अंश देखिए बड़ा है, हर यहाँ पे भी छोटा है और यहाँ पे भी छोटा है। तो आप लोग का विषम भिन्न कौन सा है, यही तीसरा है, आप लोग का तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, एक आयत की चौड़ाई और परिमाप के बीच का अनुपात वन संबंधे फाइव है, तो आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात क्या होगा? हम लोगों से प्रश्न में यह पूछा है। तो देखिए आयत का परिमाप क्या, आयत का परिमाप क्या होता है, टू कोष्टक में लंबाई प्लस चौड़ाई। तो देखिए परिमाप हम लोग से परिमाप क्या दिया है, फाइव एक्स दिया हुआ है, या देखिए फाइव दिया हुआ है, और चौड़ाई क्या दिया हुआ है आप लोग का, एक्स दिया हुआ है। यह एक्स क्या है, यह आप लोग का बी हो गया, और यह क्या है आप लोग का, यह आप लोग का परिमाप है। तो परिमाप के नीचे हम लोग क्या रखेंगे, फाइव एक्स रखेंगे इंटू टू, यहाँ पे एल का हम लोग को पता करना है प्लस एक्स। अब देखिए यह इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आप लोग का फाइव एक्स बाई टू बराबर L minus L plus X. यह क्या हो जाएगा फाइव एक्स बाई टू, यह एक्स आएगा माइनस एल। अब यह क्या हो जाएगा आप लोग का एल बराबर, देखिए इस दो को जब लोग हम इधर ले जाएंगे तो क्या आ जाएगा five x minus two x बट्टे दो बराबर एल। तो एल बराबर क्या हो जाएगा आप लोग का थ्री एक्स बाई टू। तो देखिए हम लोग हम लोग को एल भी पता हो गया और यहाँ पे हम लोग को बी भी पता हो गया। तो पूछा है कि आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात क्या होगा, मतलब कि लंबाई और चौड़ाई के बीच का हम लोगों से अनुपात पूछा है। तो लंबाई कितना आया है आप लोग का, थ्री एक्स बाई टू आया है पॉइंट, यहाँ पे क्या आया आप लोग का, चौड़ाई एक्स है। तो इस दो को इधर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स संबंधे टू एक्स। तो हम लोग का आ गया चौड़ाई और लंबाई, लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात, या तो इसको हम लोग यह भी लिख सकते हैं थ्री संबंधित दो, यही आप लोग का आंसर हो जाएगा। आप लोग का जो यह पहला ऑप्शन है यह वाला सही है। I hope आप लोग को यह प्रश्न समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या है आप लोग का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दिए गए अनुक्रम को, मतलब कि अगला जो यह आप लोग का लुप्त संख्या है यहाँ पे क्या आएगा। चलिए यहाँ पे देखिए क्या है, जीरो एक एक दो तीन पाँच आठ तेरह और यहाँ पे आप लोग का खाली है। फिर उसके बाद क्या है आप लोग का चौंतीस पचपन और फिर यहाँ पे एक संख्या खाली है। पूछा है कि यहाँ पे और यहाँ पे क्या आएगा। चलिए हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे और यहाँ पे क्या आएगा। देखिए अगर हम लोग जीरो में एक जोड़ दें तो यह वाली संख्या पता हो जाएगा, और यह एक जो है और यह एक जो है इसमें जोड़ेंगे तो दो पता होगा। अब देखिए ऐसे हम लोग करते जाएं, यहाँ पे देखिए पाँच में और आठ को जोड़ेंगे तो तेरह पता हो जाएगा हम लोग को, पाँच और आठ को हम लोग जोड़ेंगे तो तेरह आएगा। वैसे ही हम लोग आठ और तेरह को जब जोड़ेंगे तो क्या आएगा, आठ तेरह आता है इक्कीस। तो यहाँ पे संख्या क्या आएगा, इक्कीस आएगा, क्योंकि चौंतीस में इक्कीस जोड़ेंगे तो पचपन आ जाएगा, और चौंतीस पचपन को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच चार नौ और पाँच तीन आठ। मतलब हम लोग को संख्या क्या पता हो गया, एक इक्कीस आएगा और एक क्या आएगा एट्टी नाइन। देखिए किस ऑप्शन में है, तो ये आप लोग का फोर्थ ऑप्शन जो है यह वाला सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है सत्ताईस हज़ार सात सौ बीस के विभिन्न अभाज्य गुणनखंडों का योग कितना होगा। तो देखिए चलिए हम लोग पहले करेंगे क्या, इसमें यह क्या दिया आप लोग का सत्ताईस हज़ार सात सौ बीस, इसका हम लोग क्या करते हैं गुणनखंड कर लेते हैं। तो इसको जब हम लोग दो से ले जाएंगे तो कितनी बार में जाएगा आप लोग का जाएगा तेरह, और उसके बाद क्या आ जाएगा आप लोग आठ छः जीरो। फिर दो से ले जाएंगे तो कितने बार में जाएगा आप लोग का, आप लोग का जाएगा सिक्स नाइन थ्री और जीरो। फिर टू से जाएगा क्योंकि देखिए लास्ट में जीरो है, तो यह कितना हो जाएगा आप लोग का थ्री फोर सिक्स फाइव। अब देखिए कितने बार ले जाएंगे हम लोग, तीन बार ले जाएंगे। तीन बार ले जाएंगे तो क्या आ जाएगा आप लोग का, आप लोग का जाएगा इलेवन फिफ्टी फाइव। फिर हम लोग तीन से ले जाते हैं तो कितने बार में जाएगा आप लोग का, आप लोग का जाएगा सौ पचासी। अब कितने बार ले जाएंगे, पाँच बार, तो कितना आएगा सेवेंटी सेवन। अब कितने बार ले जाएंगे, सात बार ले जाएंगे तो ग्यारह, और ग्यारह बार ले जाएंगे तो एक। तो देखिए पूछा है कि अभाज्य, देखिए सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होता है, दो होता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दो लिखेंगे। फिर उसके बाद क्या है, अभाज्य संख्या तीन है, तीन, फिर कितना है पाँच, और उसके बाद सात, और उसके बाद ग्यारह। तो पूछा है कि अभाज्य गुणनखंडों का योग कितना होगा, तो यह जो दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात और प्लस ग्यारह को हम लोग जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चलिए हम लोग जोड़ लेते हैं। देखिए तीन दो पाँच, पाँच दस, दस सात सत्रह, और सत्रह में ग्यारह जोड़ेंगे तो अट्ठाईस, मतलब कि अभाज्य गुणन खंडों का योग कितना होगा, अट्ठाईस होगा। तो आप लोग का जो यह पहला ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप लोग का, मीनू के पास एक सेंटीमीटर भुजा का घन है, वह ठीक ऐसे ही तीस घनों को अपने डिब्बे में रख सकती है। यदि महिमा के पास एक आयताकार पासा है जिसकी लंबाई दो सेंटीमीटर, चौड़ाई एक सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सेंटीमीटर है, यदि मीनू का डिब्बा खाली हो तो उसमें ऐसे कितने पासे रखे जा सकते हैं। तो पहले आप लोग यह देखिए दिया क्या है, आप लोग का दिया हुआ क्या है, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं दिया क्या है। दिया आप लोग का क्या है, घन, घन का भुजा, भुजा कितना दिया हुआ है, एक सेंटीमीटर दिया हुआ है, और कितने घन दिए हुए हैं, तो घनों की संख्या, घनों की संख्या कितना है, तीस है। और उसके बाद क्या है आप लोग का, आप लोग का उसके बाद है घनाभ का आयतन, मतलब घनाभ का आयाम कितना है आप लोग का, दो सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर, तो two into one into one. तो चलिए अब हम लोग करेंगे अगर डिब्बे का आयतन निकाल लेते हैं ना, तो आप लोग को पता होगा कि घन, पहले यहाँ पे देखिए घन का आयतन क्या होता है, घन का आयतन क्या होता है, ए का क्यूब होता है, और घन का भुजा क्या है, एक सेंटीमीटर है, तो एक का अगर हम लोग क्यूब करेंगे तो एक ही आएगा। तो हम लोग इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम करेंगे डिब्बे का आयतन निकाल लेते हैं। डिब्बे का आयतन, तो डिब्बों की संख्या कितना है, तीस है, और उसमें एक का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा आप लोग का, तीस आएगा। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, घनाभ का आयतन। तो चलिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, घनाभ, घनाभ का आयतन। घनाभ का आयतन क्या था, लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई होता है। तो लंबाई कितना है, दो, चौड़ाई एक और ऊंचाई एक, तो कितना आ जाएगा, दो सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ऐसे ही हम लोग क्या करेंगे, ऐसे ही डिब्बे में व्यवस्थित की जा सकने वाली घनाभों की संख्या निकालते हैं। किसकी संख्या निकालते हैं हम लोग, यहाँ पे लिख लेते हैं डिब्बे में व्यवस्थित, आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए व्यवस्थित, व्यवस्थित की जा सकने वाली घनाभों की संख्या, वो की संख्या कितना है आप लोग का, तीस है, और उसमें हम लोग ये जो दो सेंटीमीटर है इससे हम लोग भाग दे देंगे तो कितने बार में कटेगा आप लोग का, पंद्रह। तो आप लोग का कितना आ जाएगा, पंद्रह। मतलब जो आप लोग का तीसरा ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा कि पंद्रह ऐसे और रखे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है छह अंकों की संख्या, देखिए यहाँ पे दिया है, बोला ग्यारह से विभाज्य है और पांच अंकों की संख्या इतने से विभाज्य है, तो बत पूछा कि x प्लस वाई और x माइनस वाई का मान क्या होगा। देखिए आप लोग यहाँ पे क्या दिया आप लोग का, चौबीस सिक्स सेवन एट और x क्या है, x है। तो देखिए ग्यारह से इसको हम लोग को विभाज्य करना है, तो ग्यारह से विभाज्य करने का नियम क्या होता है, यह जो दो है इसका हम लोग इसको ऐड कर लेंगे, फिर यहाँ पे ऐड कर लेंगे, एक एक अंक छोड़ के, फिर दो को इससे ऐड कर लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे। चलिए ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, चार छः दो आठ, आठ आठ सोलह और माइनस चार आठ सात चार ग्यारह और प्लस एक्स। देखिए ग्यारह से वह संख्या तभी विभाज्य हो सकता है इन दोनों का मान या तो जीरो आ जाए या तो वह ग्यारह आ जाए। तो अगर हम लोग को जीरो लाना होगा तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए यह सोलह में से अगर हम लोग ग्यारह को माइनस करेंगे, ग्यारह और माइनस एक्स कर देते हैं, माइनस करेंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा, और माइनस एक्स, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। मतलब कि अगर इस एक्स के जगह अगर हम लोग पाँच रख देते हैं तो वह संख्या आप लोग का ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम लोग पाँच रख देते हैं मतलब कि आप लोग का जो एक्स का वैल्यू है वह पाँच मिल गया। और उसके बाद क्या बोला है, दिया आप लोग का थ्री सिक्स सेवन वन और वाई, क्या यह नौ से विभाज्य है? तो देखिए नौ से वह संख्या तभी विभाज्य हो सकता है जब इन संख्याओं का योग नौ से कट जाए। तो इन सबको हम लोग जोड़ लेते हैं। देखिए तीन प्लस छः प्लस सात प्लस वन और प्लस वाई, इन सभी को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आप लोग का, छः तीन नौ, नौ सात सोलह एक सत्रह, सत्रह प्लस वाई। अगर हम लोग वाई के जगह, ये वाई के जगह अगर हम लोग एक रख दें तो क्या हुआ, नौ से विभाज्य हो जाएगा, सत्रह एक अट्ठारह, तो वह नौ दूनी अट्ठारह, मतलब y की वैल्यू क्या आ गया आप लोग का, एक आ गया, y की वैल्यू एक आ गया। तो हम लोगों से पूछा x plus y, x minus y का मान क्या होगा। चलिए यहाँ पे हम लोग निकाल लेते हैं। देखिए क्या है, x का वैल्यू क्या है आप लोग का पाँच, और प्लस y का वैल्यू एक, और यहाँ पे x का वैल्यू फाइव माइनस वाई का मान एक, इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। देखिए इसको दो से काटेंगे तो तीन बार में, इसको दो से काटेंगे दो बार में, मतलब आप लोग का क्या आ जाएगा, तीन बट्टे दो आ जाएगा। तो जो कि आप लोग का पहला ऑप्शन जो है यह वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आप लोग का, मोहन के पास कुछ टाफियां हैं, उनमें से उसने अमर को एक बट्टे तीन और अकबर को एक बट्टे चार, एंथनी को एक बट्टे छः और चरणप्रीत को एक बट्टे बारह भाग दे दिया। तो और मोहन के पास अभी एक दर्जन टाफी शेष हैं, तो मोहन के पास शुरू में कितने टाफी मतलब दर्जन में थे। तो चलिए मान लेते हैं हम लोग, माना कि एक्स टाफी था उसके पास, कितना एक्स टाफियाँ थी, और एक दर्जन, यहाँ पे लिख लीजिए एक दर्जन बराबर बारह होता है। तो देखिए उसने अमर को, किसको, अमर को, अमर को कितना देता है, एक्स का एक बट्टे तीन भाग देता है, तो मतलब ये हो जाएगा आप लोग का एक्स बाई तीन। और उसके बाद अकबर को, किसको, अकबर, अकबर को कितना देता है, एक्स का वन बाई फोर देता है, तो यह कितना हो जाएगा एक्स बाई फोर। उसके बाद एंथनी, एंथनी को कितना देता है, वन बाई सिक्स, मतलब एक्स का वन बाई सिक्स देता है, मतलब यह हो जाएगा एक्स बाई सिक्स। और उसके बाद चरणप्रीत है, चरणप्रीत, इसको कितना देता है, एक्स का एक बट्टे बारह भाग, मतलब यह एक्स बट्टे बारह हो जाएगा। तो वह अब यहाँ पे यह देखिए आप लोग कि उसने कितना टाफी दे दिया, तो हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे इसका, तो कितना आएगा एलसीएम आप लोग का, बारह आएगा। इस बारह में अगर हम लोग तीन से भाग देंगे चार बार जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोग का फोर एक्स प्लस यह कितना आ जाएगा आप लोग का, जब फोर का इसमें भाग देंगे तीन बार, तो मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री एक्स प्लस सिक्स का भाग बारह में देंगे तो दो बार जाएगा, मतलब यहाँ पे टू एक्स हो जाएगा। अब बारह कम बारह मतलब एक्स, इसको जोड़ेंगे हम लोग तो कितना हो जाएगा आप लोग का दस एक्स बट्टे बारह। इतना टाफी उसने दे दिया। चलिए कितना टाफी था उसके पास, एक्स था, उसमें से उसने दस एक्स बाई बारह टाफी दे दिया और शेष कितना बचा उसके पास, बारह टाफी बच गया। तो देखिए इसको जब इधर करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह एक्स माइनस दस एक्स अब बट्टे बारह, और यहाँ पे कितना हो जाएगा बारह। अब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा टू एक्स अब बट्टे बारह बराबर बारह। इसको हम लोग इससे काटेंगे छः बार में, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आप लोग का, आप लोग का आ जाएगा बारह छः बहत्तर, मतलब कि उसके पास बहत्तर टाफी टोटल था। लेकिन हम लोगों से पूछा क्या है, दर्जन में पूछा है, तो दर्जन में निकालने के लिए आप लोग करेंगे क्या, चलिए यहाँ पे हम लोग दर्जन में निकाल लेते हैं। देखिए एक दर्जन में बारह टाफी होता है, तो यहाँ पे बहत्तर है, अगर इसमें अगर हम लोग बारह से भाग दे देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा कितना दर्जन आएगा, बारह छः बहत्तर, मतलब छः दर्जन, मतलब उसके पास छः दर्जन टाफियाँ थी। तो आप लोग का जो तीसरा ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, किन्हीं तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग सदैव किसके द्वारा विभाज्य होगा, यह पूछा है। तो चलिए हम लोग मान लेते हैं तीन क्रमागत संख्या क्या है, तीन क्रमागत संख्या। चलिए देखिए एक x मान लेते हैं, x प्लस वन और उसके बाद x प्लस टू, यह तीन क्रमागत संख्या है। अब इनका योग कर लेते हैं हम लोग, तो x plus x plus one plus x plus two, अब इसको हम लोग जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे हो जाएगा आप लोग का थ्री एक्स प्लस थ्री। अगर हम लोग यहाँ पे थ्री कॉमन ले लें तो क्या बचेगा आप लोग का, x प्लस वन बचेगा। देखिए यहाँ पे थ्री ले लिए तो यहाँ पे x बचा, और यहाँ पे क्या बचा, एक बचा। तो यह किससे विभाज्य है, देखिए यह जो है वह तीन से सदैव विभाज्य होगा। क्यों विभाज्य होगा, देखिए मान लीजिए अगर हम लोग x की वैल्यू एक रखते हैं तो देखिए थ्री एक्स रखेंगे तो कितना आ जाएगा वन, या कितना आ जाएगा, इसको जोड़ेंगे दो आ जाएगा, तीन दूना छः, छः किससे विभाज्य है, तीन से विभाज्य है। अगर मान लीजिए x की वैल्यू अगर हम लोग दो रखते हैं, यहाँ पे अगर हम लोग दो रखते हैं तो कितना दो एक तीन हो जाएगा और तीन त्रिक के नौ हो जाएगा। अगर यहाँ पे तीन रखेंगे तो तीन एक चार और चार तीन बारह, यह किससे विभाज्य है, यह सदैव तीन से विभाज्य होगा। तो जो आप लोग का यह दूसरा ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राधा, मनीष, राजेश और आशा एक सौ सैंतीस मार्बल को आपस में बांटना चाहते हैं। यदि प्रत्येक को समान संख्या में मार्बल चाहिए तो दिए गए मार्बलों के संग्रह में कितने मार्बल और जोड़े जाना चाहिए। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कितने मार्बल हैं। चलिए यहाँ पे हम लोग लिखते हैं मार्बल की संख्या कितना है, एक सौ सैंतीस है, और व्यक्तियों की संख्या कितना है, की संख्या चार है। तो हम लोग करेंगे क्या, हम लोगों को कितने और जोड़े चाहिए यह पूछा है। तो जो ये आप लोग का एक सौ सैंतीस है, इसमें अगर हम लोग चार से भाग दे दें तो चार तीन बारह, एक और सात, चार चौके सोलह, शेषफल कितना आया, एक आया। देखिए एक आया, अगर इसमें अगर हम लोग तीन और जोड़ देते तो यह चार हो जाता, मतलब कि अगर तीन मार्बल और होते तो वह सबको समान मात्रा में मिल जाता। देखिए एक सौ सैंतीस में अगर हम लोग तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा, और एक सौ चालीस जो है वह चार से कट जाएगा, मतलब तीन मार्बल की और आवश्यकता थी। तो आप लोग का जो है तीसरा ऑप्शन है यह वाला सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। अगले वीडियो हम लोग किसी और प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करेंगे। तो जो बच्चे हमारे चैनल पे नए हैं वह चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो फ्रेंड्स चलिए अब अगले वीडियो हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.